आखिरकार बिग बॉस के घर के अंदर वीकेंड कवार पर सलमान खान ने नील भट और एश्वरिया शर्मा के सामने आईशा का नाम क्यूं ले लिया? जी हाँ आईशा का नाम जैसे ही सलमान खान के मुव पर आया नील भट के तो होश यूडगे वहीं दूसरी और एश्वरिया के चहरे का तो रंग ही लाल हो गया वो सोचने लगी कि सलमान यहाँ पर आईशा का नाम क्यूं ले रहे हैं? क्या है पूरी खबर? क्या कुछ आपक वीकेंड का वार पर देखने को मिलने वाला है चलिए आपको बताते हैं लेगिन इससे पहले चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं जल्दी से हमारे चानल को सब्सक्राइब कर लें साथ में घंटी के निशान को ज़रूर दबा दें आपको बता दें कि वीकेंड का वार पर सलमान खान इस सबते सबसे पहले तो एशुवरिया को जम कर फटकार लगाएंगे और ये कहते हो नजर आएंगे कि तुम बिग बॉस के घर के अंदर काफी अग्रेसिव हो तुमारा ऐसा नेचर घर के बाहर आ रहा है जैसा तुमने कभी सोचा भी नहीं होगा और तुमार एक को स्टार जो थे वो तुमारे साथ कैसे रहते थे कैसे तुम्हें वो बरदाश करते थे जिसके बाद आशुवरिया ने कहा कि ऐसा बिलकुल भी नहीं है मैं इतनी अग्रेसिव नहीं हूँ जिसके बाद सलमान ने कहा कि अगर तुम इतनी अग्रेसिव नहीं हो तो तु आईशा की cat fight की news क्यों आती थी तुम वहाँ पर भी लड़ती रहती थी और तुम्हारे कोश्टार तुमसे वहाँ पर भी तंग थे और अब बिग बॉस के सबी कंटेशन तुमसे तंग हैं साथ ही साथ आपको बता दें कि बड़ी ख़बर ये भी आ रही है कि हो सकता है कि इन बॉस हीजन 17 से जुड़ी हारे की latest news के लिए हमारे चैनल को जुरू सब्सक्राइब करें